स्वागत है आपका मैं मीडिया के सीमान चल बुलेटिन में, मैं हूँ आपके साथ अरीबा खान किशनगंच टाउन थाना शेत्र के रूईधासा महलला इस्थित प्रेमपुल में मंगलवार दुपहर नहाते समय एक बारा वर्षी बच्चा पानी में बह गया था जिलापरशासन द्वारा बच्चे की खोजबीन का प्रेयास नहीं किये जाने से आकरोशित लोगों ने खगड़ा इस्थित साहना एराकी चौक के समीब राष्टे राजमार्क 27 पर अगजनी कर सड़क को जाम कर दिया लोगों ने जिलापरशासन के खिलाफ नारे बाजी कर नदी में डूबे हुए बच्चे को खोजबीन कर निकालने की मांग की आक्रोशित लोगों ने कहा कि प्रिशासन द्वारा आश्वासन देने के बाद भी डूबे हुए बच्चे को निकालने के लिए प्रयास नहीं किया गया जिसकी वज़े से सड़क को जाम किया गया है परिजनों ने मांग की कि जब तक SDRF की टीम नहीं पहुँचेगी तब तक सड़क जाम रहेगी दरसल मंगलवार दोपहर को सदर्थाना शेतर के रूईधासा प्रेमपुल की रेलिंग से पैर फिसल जाने के कारण 12 वर्षिय सराज डूब गया था जिसे बुलेटिन की तयारी तक बरामद नहीं किया जा सका है परिजासन दौरा SDRF टीम को बुलाने के बाद ही लोगों का गुस्सा ठंडा हुआ और जाम को खाली करवाया गया खटिहार में सदरस्पताल परिसर में ही शराब के खाली बोतले मिलने के मामले को लेकर उतपाद विभाग ने आज च्छा पेमारी की है खबर परसारित होने के बाद उतपाद विभाग ने इसे गंभीरता से लिया है उतपाद अधिक्षक ने कहा कि निश्चित तोर पर सदरस्पताल परिसर में शराब के खाली बोतले मिलना गंफीर विशे है उन्होंने कहा कि आगे भी अब रूटीन जाच जारी रहेगी कडिहार के कोड़ह थाना शेत्र के महिनादपुर चौक से लेकर छत्रिया पिर एनेश-31 पर चेन स्नेचिंग कर रहे बदमाशों को लोगों ने दबोश लिया और उसकी जम कर पिटाई की गुसाय लोगों ने बदमाश को पुलिस के हवाले कर दिया है तलाशी के दौरान उसके पास से देसी कटा बरामद हुआ बदमाश की पहचान कोड़ह पिरखंड विसरिया निवासी मितुन कुमार सिंग के रूप में हुई है गुसाय लोगों का कहना है कि पिछले एक माह से इस हाईवे पर जपटा मार ग्रू एक्टिव है बदमाशों ने करीब आधा दर्जल से अधिक मोबाईल और सोने की चेन चीनी है पुलिस से इस मामले को लेकर शिकायद भी की गई लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ इसके बाद युवकों ने बदमाश को धर्दबो जा यहाँ के पोठिया ओपी थानरशेतर के सामदाइक स्वास्थेकेंदर समेली में भरती जूली कुमारी और उसके बच्चे की मौत परसफ के दौरान हो गई परिजनों ने दोनों की मौत का जिमेदार डॉक्टर की लापरवाही को बताया है परिजनों के आकरोश को देखते हुए सभी स्वास्थेकर्मी PSC छोड़ फरार हो गए परिजनों के रोने से पूरा PSC परिषर में मातम का माहौल है आकरोशित परिजनों और ग्रामेडों ने NS31 को आगजनी कर जाम कर दिया परिजनों की माने तो कोई भी पद अधिकारी उनकी सुध लेने नहीं पहुँचा गटना की सूचना मिलते ही पोठिया ओपी पुलिस घटना स्थल पर पहुँची और परिजनों वगरामेणों को समझा बुझा कर शांत करवाया और जाम को हटवाया परिजनों ने आवेदन दे कर दोशी डॉक्टर और स्वास्ते कर्मी पर कारवाय की गुहार लगाई है अररिया नंगर थाना शेत के डमहेली में घरेलू विवात के दौरान एक युवक ने जहर खा लिया जिससे वह बेहोश हो गया परिजनों को इसकी जानकारी मिलते ही आननफानन में उसे इलाज के लिए सदरस्पताल अररिया में भड़ती कराया गया सदरस्पताल के चिकेसक ने प्रात्मिक उपचार के बाद युवक की स्थिथी गंफीर देखते हुए उसे बहतर इलाज के लिए हायर सेंटर पॉणया रेफर कर दिया मिली जानकारी के अनुसार युवक का नाम रब्बान है जो अररिया के डमहैली गाउं का रहने वाला है परिजनों ने बताया कि घर में मामूली विवात हुआ था जिसके बाद युवक ने जहर खा लिया जिससे वे बेहोश हो गया युवक को बहतर इलाज के लिए परिजन हायर सेंटर पॉणया ले गए है युवक की स्थिती काफी गंफीर बनी हुई है अररिया के रानिगंज गोलिकार्ण में घायल हुए पत्रकार बलराम विश्वास की स्थिती में अब सुधार है उनका इलाज पॉणया के एक निजी अस्थिती की जानकारी ली चिकिसक ने उन्हें खत्रे से बाहर बताया है अस्थिती अब सामानने है दो से तीन दिन में बलराम विश्वास को अस्थिती दे दी जाएगी नितीश सरकार के 15 साल पूरी होने पर किशन गंज में जेडियू निताओं के बीच जशन काम माहौल रहा जेडियू निताओं द्वारा इस मौके पर जिले भर में कई कारेकरमों का आयोजन किया गया जेडियू प्रदेश सचेव दॉक्टर तारा सुथा आर्या ने एक प्रेस कॉनफरेंस कर कहा कि सीएम नितीश कुमार की अगवाई में राज्य विकास के पथ पर अगरसर है उन्होंने कहा कि शिक्षा के शेत्र में पोशाक योजन, प्रोचसाहन राशी, साइकल सहित अन्ने सुविधात देने से बच्चियों की शिक्षा में काफी सुधार हुआ है डक्टर आरे ने कहा कि 2005 में कुछ नहीं था लेकिन हमारी सरकार ने औरतों को 50 परदिशत आरक्षन भी पिरदान किया है जिससे महिलाएं हर शेत्र में आगे बढ़ रही है 2005 में हमारे इंजिनरिंग कॉलेज पूरे बिहार में एक भी नहीं थे अभी 38 जिलों में इंजिनरिंग कॉलेज खुल गए है 2005 से पहले मेडिकल कॉलेज एक भी नहीं था 2005 से लेकि 2020 के बीच में आप देखे 15 नए मेडिकल कॉलेज इस खुले है इस सरकार की बहुत बड़ी उपलब्दी है जो लोग शराब बंदी के बारे में बोलते हैं उनको मैं बताना चाहूंगी कि कितनी बड़ी उपलब्दी है शराब बंदी घरली अत्यार और हिंसा से तो बचे ही खुद के जान से तो बचे ही साथ में आप ये देखे कि driving जो road accidents है under drunken category पहले 2005 में उसकी गिंती थी 1457 cases road accidents के हुए थे वो ही आप देखे 2020 में इस जीरो एक भी drunken category के under में road accidents नहीं हुए हैं जो भी वह है वो other causes के हुए से होंगे drunken category में नहीं ये अपने आपे बहुत बड़ी उपलब्दी है कटिहार नगर निगम शेत्र के वाड नमबर 23 में जनता दल United के द्वारा सदसेता अभ्यान चलाया गया इस सदसेता अभ्यान के दौरान कटिहार के जेडियू सांसद दुलाल चंदर गोस्वामी मौजूद रहे कारेकरम के दौरान आठ लोगों को सांसद दुलाल चंदर गोस्वामी ने पार्टी की सदसेता दिलाई मोके पर कटिहार के सांसद दुलाल चंद गोस्वामी ने बताया कि अलपसंक्यक समाज का जेडियू के परती लोगों का रुझान बढ़हा है कि पचले कई दिनों से रेगुलर बिहार सरकार के 15 साल पूरे होने पर सरकार के कारे को लेकर कॉंग्रेस के राष्ट्रे माहा सचेव सहपूर विसांसत तारे अनवर ने कड़ी पिरते किर्या दी है उन्होंने कहा कि बिहार में जो विकास होना चाहिए था वे कहीं दिखी नहीं रहा है इतना लम्बा समय मिलने के बावजोजु सरकार उद्योग क किशेटर में कोई विकास नहीं कर पाई जिस कारण आज भी पूरे बिहार किसा साथ सीमाचल इलाकों से रोजगार की तलाश में अन्य परदेशों के लिए मज़ूरों के पलायन बड़ी समस्या है आज भी पलायन सबसे ज़्यादा अगर कही होता है वो बिहार से होता है तो क्या दावा करते हो किस बात का दावा करते हैं कि बिहार आगे बढ़ रहा है किशन गंज डियम डॉक्टर अदित बिरकाश के द्वारा ठाकुर गंज बिखर्ण भ्रामर के दौरान गलगलिया चेक पोस्ट पर वहन की आवजा ही और चेकेंग कारे का निरीक्षण किया गया साथ में SDM और SDPO भी मौजूद रहे ग्यात हो कोई गलगलिया चेक पोस्ट पर उतपाज चेक पोस्ट का निर्मार किया जा रहा है इस से राज्जे में लागू, मध निशेत पर और भी सक्त तरीके से परभावी नियंतरन किया जा सकेगा सलिगुडी में SSC और West Bengal Secondary Education में ब्रश्टचार सहिट TMC के भाई भती जवाद की नीती के खिलाफ वाम युवव अच्छार्थ संगर्थन ने D.I. काराले के सामने परदशन किया काफी देर तक परदशन करने के बाद एक परतनी धीदल D.I. काराले में गया और उन्हें ग्यापन सौपा उन्होंने आरोप लगाया कि TMC सरकार में SSC और West Bengal Secondary Education में TMC नेता वकर्मी या उनके परिजनों को ही नौकरियां दी जा रही है जबकि योगे अपयार्दियों को नौकरी से वंचित रखा जा रहा है उन्होंने मांग की कि जो लोग इसमें लिप्त हैं उन्हें जल्द ही जेल में डाला जाए आज के लिए इतना ही सीमानचर की बड़ी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट मेंमीडिया.इन पर भी जा सकते हैं आज आपके बीच इन खबरों को लाने वाले हमारे साथी हैं मेराज खान, सेये शादाब, तहसीन अली और रबिंद के अदव